मैं बात चुरू करना चाहूंगी कि जो आपने अपनी बाचीत में कहा था अशोक बुर्वरेजी ने जितना मैं आपको मराठी में समझ पाई आपने जो जिक्र किया तक्षीला का मैं ये मेरी बात से इतर थोड़ा सा जरूर परसंग चाहूंगी कहना आपके सामने कि मुझे अब अच्छा लग रहा है जब आपने तक्षीला का जिक्र किया तो मुझे वो याद आया संदर्व मैं पिछले दिनों ही तक्षीला गुम के आई थी और मैंने तक्षीला विश्व देला को देखने का अवसर प्राब किया था पाकिस्तान में लाहूर में लेकिन थोड़ी दो प्रतिमा की तरफ मेरा ध्यान गया आप इसको westbook पर बी अज सोशल मेंडिया का जमाणा वहां भी च ​कर सकते हैं वहां जो प्रतिमा ती जो मैं की तरफ मैं आपका ध्यान देलाना चाहती हूं उनके प्रतिमा के बीच में जो छिद्र होता है हम सब में वहोता है हो इन हम हम जो नौर्थ इंडिया में जो रहने वाली महिला है और पुर्ष भी हम महराष्ट्रा की तरफ देखते हैं क्योंकि दली सहित्य की शुरुआत एक तरह से बिल्कुल जो माइल्स्टोन का काम किया यहीं से शुरुआत एक तरह से मानी जाती है और यहां की महिलाएं बहुत ज टॉठ है मैं जिसमें मैं आपनी बात कर रही है तो यहां से जो गई होती ही महिलाएं थी वो उसमें उंगली ढाल डालके देख रही थी डखिला विश्वतेदले की में बात कर रहे हैं और उंगली ढालके वो इच्छा मितला बंगने की कि कुछ भी आप मांगेंगे तो एkem आपको मिलेगा तो सारी जितनी जितनी महिलाई थी सारी के सारी उसमें उगली डाले और आख बंद करें जैसे एक जो आख बंद करके जो एक ध्यान लगाने की वाली जो होती है मुझे बड़े हरानी हुई मुझे लगा कि अगर यही अमबेड करी यही अगर बुद्धिस्ट परंपरा है तो इसमें और दूसरी जगह पे जहां मंदिरों में जाके माता टेकती हैं महिलाएं और जिनको हम बड़े मतलब अलग तरह से देखती हैं उनमें और इनमें अंतर क्या है फिर अंतर तो बेसिकली वचारकी का है और वचारकी अगर यहां काम कर रही है तो मुझ मा का बुद्विहार का भी मैं जुरूर परसंग करना चाहूंगी और यह मैं ज्यान बूज कर आपके सामने जिकर करना चाहती हूं क्योंकि आज हम जहां खड़े हैं दिक्षा भूमी जो नासरा भारत में बल्कि विशव में भी अपनी एक धरोर मानी जाती है नागपुर क सब्सक्राइब करें या फिर जब मंच पे जब हम लोग बात करते हैं जहां आदान परदान होता विचार को विचार की का सहमत है सहमत हुआ जा सकता है अगरा महां भी इस तरीके से आप आतम विशिलेशन नहीं करेंगे तो मुझे लगता है साहित्य में वह वह चीज कहीं महीला समयलन हो था उसके अधेक्षता मैंने की थी और मैं शिर्फ तीन महिने की मेरी प्रग्णेंसी थी तमाम जो जो पहले वाले में होगे वो देखते होंगे उस दिन वे almonds बहुत खराप थी और जब जन्य वगी से सहमत हो सकती है कि उस वक्त की कैसी स्थिति होती है तो वहां एक बेंच रखा हुआ तो मैं उसमें लेटी लेटी आख लगी क्योंकि टाइमिंग का भी थोड़ा जेट लागिंग होता है तो तुरंत महिलाएं वो जो खासकर बुद्ध विहार में वहां थी उन्होंने तुर अगर आप इस तरीके की चीजों को लेकर नहीं आए तो वैचार की आखिर कहां है अब मैं बात करती हूं टीसरी आज के जो संधर्व की जो चुनोतियां हैं हमारे सामने आखिर वो क्या है अभी वहीं से बात शुरू करना चाहती हूं हमारे तमाम जो भाई लेखक हैं जो बहुत बड़े बड़े लेकक हैं अम बेड़करी वचार की के नाम पर जो एक तरह से अगर जरास अभी इतर उनके विचार रखते हों तो उनको पच्चनिया नहीं होता यह चुनोती है और यह महिला होने के नाते इसलिए चुनोती है क्योंकि आखिर हम फिर उन चीजों को करता जा रहा है राज कहीं तो पुस्त के लेखक भी पुस्तकों को संपादित जो कर रहे हैं वो जो फेस्बुक पे जो लिखा जा रहा है उसी को संपादित भी करते हैं तो इसका मतलब यह हुआ कि आप जो फेस्बुक मीडिया पे या सोशल मीडिया पे डालते हैं वो इत बेराते हैं और वो वैक्टी के तरूप से भी मैं कह सकती हूं कि आज के जो दुजंदर हमारे जो लेखक हैं वो महिलाओं से सर्टिफिकेट मांगना शुरू कर चुके हैं सब्सक्राइब पर कि बेचार की क्या है उनको इससे कोई मतलब नहीं होता हुदा कि हमारी महिलाएं चश्मा क्यों पेहन्थी हैं कालाides लगाकर फोटो Catch डाली पिछले दिनों बहुत बहास होई फेस्बुक पे और बिलकुल बड़े लेखकों के द्वारा मेरे सामने प्रोफेसर विमल्थ राक्ति हैं जिनको हमने मैंने तो कम से कम दिली में जब मैं आई थी मैंने इनको देखते हुए मैं एक तरह से बड़ी हुई हूँ क्योंकि जब म प्रवेश लिया था तब मेरा एक तरह से उस तरीके का इंट्रवेंशन था ही नहीं और मुझे इस विकार करने में भी कोई गुरईज नहीं हमने तमाम जो लेखक है हमारे उनको पड़ते हुए सीखा है उनके व्यक्तित्व को देखा है उनकी खामियों को भी नजर अंदा है घुमाफिरा के करने के जो हमारा स्तरीकर्ण है वर्ण ववस्ता से लेके जो शुरू हुआ जाती वाद वो जो स्तरीकर्ण है वो जो एक हरार्की हमारे समाज के अंदर है वो हमारे बीच में से भी है और वो ना सिर्फ एक तरह से वैचार की तक्सीमित है बलकि वो हमारे इतना अंदर गहरे से पैट की हुई है। कि अगर कोई भी महिला और खासकर उस तरिकन में अगर महिला आती है वो कुछ भी बात करती है। उनके लिए खासकर उस वर्ग के लिए जो अपने आपमें स्थापित साहित्यकार हैं जो आपने आप में बहुत बड़ी लेखी काई मानती हैं जो आपने आप में बहुत बड़े दुरंदर लेकर कहते हैं वो सिरफ यह लेकर तक नहीं कहते हैं बलकि फेकेदारी भी उन्होंने लिए और वो इसके उपर बहस करते होते हैं कि किसी भी म महिला ने चश्मा लगा के बाबा सबंबेडकर के बारे में जैभीम क्यों लिख दिया जैभीम का सर्टिफिकेट भी आज देने की जरूरत है महिलाओं को और उन महिलाओं को जो इतने संघर्षों से निकलती है मैं अगर अपना व्यक्तिक अनुभव आपके सामने सांजा मैंने अभी हिंट में बताया आपको आप सोचिए जब मैं नागपूर से यहां तक चली थी मेरी तीन महीने की प्रग्नेंसी थी और जब मैं जनेवा में थी तब मेरे साथवा महीना आठवा महीना लगा हुआ था के कम बात है और आप इसके उपर सवाल खड़ा करते हैं कि आप मैलाएं जो नागपूर में जो इकठा होती है वो उनका वैचार की कुछ नहीं है वो भिंदी लगाती है वो चूड़िया पहनती है वो किसी भी समाजिक संगर्शों में योगदान नहीं देती मैं बता दूँ आपको हमारी मैलाएं बढ़ चड़ कर हिंसा लेती हैं सी के वचार की होती है तो हमें सोचने के जरूरत है मैं यहां अंबेड करी वचार की की चुनोतिया के हैं उसके उपर बात करना चाहती थी और वो चुनोति यह है कि आप आगर वाकई में अंबेड करी विचारधारा को मानते हैं तो बाबा साब भीमराव अंबेड कर एक ऐसे सक्षियत हुए हैं ना सिरफ दलित बहुजन समाज के महिलाएं बलकि तमाम वो महिलाएं जो प्रगती शील थी जो समाज के निर्माण की भूमेबने के बड़ा योगदान दे रही थी वो सारी कि सारी उनके साथ थी क्यों उनके साथ यह महत्तपुन सवाल है क्यों आज तक उ संक्या में थी मुझे लगता है भारत के इतियास में कोई भी ऐसा अंदोलन नहीं हुआ जित्में जितनी बड़ी संक्या में महिलाओं ने साथ दिया था जो बाबासाब भीम्रावंबिड करका था लेकिन उसके बाद हुआ क्या आखिर जो वैचारकी की जो जो शुरुआत जो वहां से थी वो यहां आकर ठहरती है कि हमारे दलित लेकक इस बात के उपर चर्चा करते हैं कवल भारती जैसे लेकक जो बड़े अपने आपको धुरंदर मान रहे हैं उसके टुचपईया इतने माफी मांगती हूं शब्दों की सिमा तोड़ते हुए ऐसे टुचपईय देख न yetakt kita और एक परोफेसर इन द्रम में क्या अंतर यह ऐंतर पुर्षण कर रहें वहां बैठ हुए जहां तमाम दुनिया के लोग उनको देख्टे होते फालोवर्स देख्टे होते हैं बात करते हैं एक साहिद्य रचा जा रहा है अज सोसल मीडिया के मादम से भी एक साहित्य की एक नई पीड़ी आ चुकिए जिसको आप नजर अंदाज नहीं कर सकते अगर इस तरीके के समयलेनों में यह चर्चा हम लोग नहीं करते हैं तो मुझे लगता है अंबेड़करी साहित्य खासकर मेला अंबेड़करी वचारकी में कहीं ना कहीं उ अपने समाज के लिए तो कुछ करी नहीं रहें अब बताएए अब आप या तो फिर जानबुझ के आप उसको जाती वाद में दखेलना चाहते हैं ताकि आप सवाल सिरफ जाती का करें यह कुंसी अमेड़कर वादी विचारदार है आप खुद जानबुझ के उसको इस ले विद्वान है जो यह कहते हो थकत नहीं थकते मानिशाद प्रतिष्टाम तो अगम सास्वती समय यत क्रोच मतुरादे कमवदी काम होते हैं जाइए कहें सर्वे भवन्तु सुखिन सर्वे संतु निरामय आप उसका विरोध करेंगे या इनका विरोध करेंगे जो आपके ब दलित बहुजन की बात करता है तो उसको यह करने का अधिकार नहीं है ठीक उसी तरह हमारे दिली विश्विदल्य में संस्कृत पढ़ाती हो और संस्कृत लोगों के बीच में रहती हो वहां क्या है कि अगर गाली देगा तो ब्रहमन ब्रहमन को गाली दे अलोचना अगर कर सब्सक्राइब करने में कितना समय लगा प्रोफेसर विमल थोराटी की साक्षी है हम लोग तो कहीं नहीं था लेकिन आप लोगों को देखते हुए सीखाय है हमने अगर वहां से हमने शुरू किया और यहां आकर अगर हम जातिवाद पर बात करते हुए अमेड़करी विचा कारधारा में होते हुए आप यह कहें कि आप अगर प्रसंसा भी करेंगे तो हम ही करेंगे यानि कि दलित दलित की प्रसंसा करें कि दलित महिला दलित महिला की प्रसंसा करें माफ किजिए का बिलकुर सीधा एक दम चुबता हुआ सवाल आपके बीच में छोड़के जा रही